हेलो फ्रेंट्स स्वागा थे आप सभी का हमारे चनल पे फ्रेंट्स आज की इस फीडियो में ब्लाउच की पेक डिजन आपके साथ सेयर करेंगे ब्लाउच की लंबाई 14 firms है. शॉल्डर है 05 Inche, आर्मोल है पौन है 6 Inche और यह ब्लाउच 36 सासे है 36 सासे है 36 का एक चौथाइ लेंगे 9 इंच डिर इंच मार्जन के लिए कमर का एक चौथाइ लेंगे एक आउचे टकस के लिए 5 उवार्जन के लिए तो देख सकते हैं निशान मैंने मिला दिया है अब इस पर नेक का शेप देंगे तो इस तरह से देखिए हमें नेक का शेप देना है राउंड में हलका मटकाशा शेप मैंने दिया है और फिर इसी निशान पर हमें नेक की कटिंग करना है तो देख सकते हैं नेक की कटिंग मैं कर लिया है अब हमें लेना है में फेब्रीक में फेब्रीक की सीधी साइट उपर ग्योड करते हुए रखेंगे उपर से अस्तर फेब्रीक को रखेंगे और अच्छे से तोनों फेब्रीक को पहरे मिला लेंगे और अच्छे से इस पर पीन अप कर लेंगे तो देख सकते हैं प पींस हमने लगाई है, शारे पींस को खोल लेना है, और अब जो में फेब्रिक एक्ट्रा है सेन्टर पर नेक वाले फेब्रिक इस पराप trig करdar लेना है, और अब देखिए पूरे नेक पर छोटे छोटी चोटी कर्ट्स लगा लेंगे, थाकि जब हम अस्तर फेब्रिक को कर डिजाइन बनाया है और अब देखिए पूरे नेक पर हमें कॉर्णर की स्टीच करना है टॉपी स्टीच लगाएंगे इस तरह से एक्स्ट्रा धागे को कट कर लेंगे और अब हम ब्लाउज में और डाउन स्टीचिंग करेंगे तो साइट से कॉर्णर की स्टीच करते देख सकते हैं दोनों फैरी की स्टीचिंग मैंने करते हुए जॉइजिन कर लिया है अब जो शायट से एक्स्ट्रा वेब्रिक निकला है मेन फैब्रीक तो अस्त्र फैरीक के बराबर में हमें 4 तरप एक्स्ट्रा वेब्रीक की कर्फिक करेंगे तो इसी तरह से मैंने चारो तरप एक्स्ट्रा फैब्री की कटिंग कर लिया है अब इस पर हम टक्स की स्टिचिंग करेंगे तो साइट से सेंटर की और फोल्ड करेंगे और टक्स की स्टिचिंग करेंगे टक्स की लेंथ 5 इंच मैंने हाँ पर रखा है 5 इंच और अब इसी त प्रत्ति हें दोनों साइड मैंने टक्स की स्टीचिंग कर लिया है अब हम कमर पी कमर पट्टी लगाएंगे तो देर से दो इंची चोरी पट्टी की चवडाई रखनी है पट्टी को उपर के साइड रखेंगे और हाप इंची का मार्जन कभर करते हुए पट्टी को इस तरह को प्लट लेंगे कमर पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए चाहे तो आप इस पर तुरपाई कर सकते हैं या फिर आप इस तरह से रफी स्टीच भी लगा सकते हैं ताकि हम बाद में इस पर तुरपाई कर सके तो देख सकते हैं कमर पट्टी की स्टीचिंग हो गई है तो ब कॉंटरस में फैब्रिक लिया है और पट्टी के चोड़ाई मैंने यहां पर थ्री इंच रखा है तीन इंच पट्टी को सीधी साइट को फोल्ड करेंगे और कॉनर की स्टीच करते हुए इससे जॉइंट करेंगे एक्स्ट्रा धागे को cut कर लेंगे और side से जो एक्स्ट्रा धागा और fabric निकला होगा तो उस अच्छे से cut करके clean कर ले और किसे चीज के मदद से पट्टी को इस तरह से सीधा कर लेंगे और जो joint वाली side है इसको center पर रखते हुए इस पर press लगाएंगे इस तरह से joint वाली side center पर रखना है और design के लिए आप पट्टी को cut करेंगे तो 2.5 inch 2.5 inch की length रखते हुए पट्टी को इस तरह से fold करेंगे और ब्राबर में cut करके इसे ready कर लेंगे और फिर इसी तरह से मैंने और कुछ पट्टी अलक से cut करके बना के रख लिया है क्योंकि जितनी भी जवरुत होगी भी blouse में उस करने के लिए तो अलक से हमें बना के रख लेना है तो देख सकते हैं मैंने कुछ बना लिया है तो इसे करते हैं side अब हम blouse वाले fabric को लेंगे और यह जो पट्टी है इसको देखिए उपर से एक इंच का gaping पे ले हमें छोड़ देना है और फिर पट्टी को fold करते हुए बिल्कुल neck के corner पे रखेंगे और थोड़े थोड़े gaping center पे छोड़ते जाएंगे half inch करीब में center पे जगा छोड़ते जाएंगे और फिर एक एक पट्टी को fold करते हुए joint करेंगे ब्राबर में पूरे neck पर तो देख सकते हैं मैं यह design की इस तरह से बना रही हुँ थोड़ा थोड़ा gaping center पे छोड़ते हुए सारे designs को joint करेंगे fold करते हुए और दोनों shoulder के side हमें इस तरह से check कर लेना है ताकि दोनों shoulder वाली जो design है बिल्कुल पराबर में आए तो देख सकते हैं मैंने सारे designs को joint कर लिया है अब जो extra धागा इसे cut करेंगे और side से देख सकते है extra fabric भी है निकला तो इसे भी अच्छे से cut कर ले ताकि जो neck का design है उस पे दिखाई ना दे extra fabric इस तरह से cut कर लेना है तो देख सकते हैं मैंने अच्छे से cut कर लिया है अब देखिए इस पे हम pipe in बनाएंगे उपर के side पे तिसके लिए हमें उड़ेब पट्टी लेना है यानि cross पट्टी लेना है पट्टी के चवड़ाई सबा 1 inch है एक side से इस तरह से fold करते हुए corner की stitch करके इसे joint करेंगे यानि यह जो पट्टी है एक side से corner वाले side से fold करते जाएंगे और corner की stitch करते हुए पूरे neck पर joint कर लेंगे pipe in को देख सकते हैं मैं यह pipe in किस तरह से पना रही हूँ पूरे neck पर इसी तरह से pipe in को joint कर लेंगे तो देख सकते हैं एक साइट से मैंने पैपिन वाले फैब्री को फोल्ड करते हुए जॉइंट कर लिया है एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे अब जो यह पैपिन है इसके दूसरे साइट से भी इस तरह से फोल्ड करेंगे अंदर के side fold करना है, बाहर के side नहीं blouse वाले side को fold करना है अंदर के side और बराबर में fold करते हुए इस side से भी corner के stitch करते हुए से बराबर में पूरे नेक पर piping को बना लेंगे तो देख सकते हैं मैं यह piping किस तरह से बना रही हूँ इसी तरह से अब देखिए पूरे नेक पर मैंने अच्छे से पाइपिन को बना लिया है अब एक्स्ट्रा धागे को कट करेंगे अब हम इस पर और एक डिजाइन बनाएंगे तो इसके लिए हमें प्लाउस वाले पार्ट को साइड करते हैं और एक डिजाइन बनाने के लिए हमें और एक पट्टी लेना है इस तरह से और सीधी साइड को फोल्ड करेंगे और थोड़ा सा मारजन लेते हुए स्टीच करेंगे फोल्डर वाली साइड के से स्टीच करना है क्योंकि हम इससे पतली सी डोरी बनाएंगे तो देख सकते हैं हमने डोरी के लिए पट्टी को अच्छे से सिलाई कर लिया है तो यह जो डोरी है यानि पट्टी है हमें लंबा ही रखना है क्योंकि हम इससे डोरी बनाएंगे और अब देखिए निडल के सहायता से डोरी को सिधा कर लेंगे तो देख सकते हैं मैं किस तरह से डोरी को सिधा कर रही हूँ तो इसी तरह से ब्राबर में डोरी को सिधा कर लेंगे तो देख सकते हैं मैंने डोरी को ब्राबर में सिधा कर लिया है और यह बहुत लंबी डोरी है यानि यह जो डोरी है यह लंबा ही हमें बनाना है क्योंकि इससे हम design बनाएंगे chain model में तो blouse वाले part को लेंगे और जो neck वाला side, piping वाला side है उहां से हम अब यह design बनाएंगे तो इसके लिए देखे, dory के center वाले side से इस तरह से पकड़ना है और center पर पहले stitch कर लेना है अच्छे से और फिर इस तरह से देखे chain model में हम design बनाएंगे दोनों side से dory को पकड़ते हुए chain model में यह design बनाना है जो piping है, piping को उपर से बिल्कुल हमें इस तरह से chain model में design को बनाना है तो देख सकते हैं मैं यह design किस तरह से बना रही हूँ दोनों तरफ dory को पकड़ते हुए chain model में इस तरह से बिल्कुल piping के उपर से ही design को बनाना है तो देख सकते हैं मैंने यह design किस तरह से बनाई हैं पूरे neck पर मैंने center gear chain model में design को बना लिया है अच्छे से dory से अब जो extra dory है इसे cut कर लेंगे और इसपे अब हम और एक design बनाएंगे तो इसके लिए देखी हमें मोती लेना है तो मैंने यहाँ पर medium size की मोती लिया है आप चाहके तो बड़े-वाली size का भी मोती ले सकते हैं या फिर small size का भी मोती ले सकते हैं और निडल के सहाईता से हम यह design बनाएंगे तो यह जो हमने चकोरई design बनाएंगे फोल्ड करते हुए दोनों corner पे इसा से निडल से पहले इस तरह से stitch करना है और center के और fold करते हुए मोति को joint करना है तो देख सकते हैं मैं यह design की स्टर से बना रही हूँ आपको समझ में आगई तो अब इसी तरह से हम पूरे नेखपर डिजाइन को अच्छे से बना लेंगे तो देख सकते हैं मैंने कुछ डिजाइन आपको बना के दिखा दिया है अब अच्छे से बैक साइड में हमें इस पर नौट लगा लेना है ताकि जो डिजाइन है वो ना खुले तो देख सकते हैं मैंने सारे design को अच्छे से बना लिया है, fold करते हुए, अब जो ये chain model का design है, इसके center पर चाहे तो आप इस तरह से moti को joint कर सकते हैं, या फिर चाहे तो बिना moti का भी ये design सिर्फ इस तरह से simple में भी बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर moti joint किया है, सारे chain model के design के center पर किक मोती को joint कर लिया है, stitch करते हुए, और अगर आप डोरी पसंद करते हैं, तो नेक पर आप डोरी भी बना कर यूज़ कर सकते हैं, लटकन के साथ, तो आज की हमारी simple सी blouse design complete है, आज की ये design आपको कैसा लगा, मुझे comment में जरूर बताईएगा, पसंद आई हो तो लाइक और share जरूर से कीज़ेगा, और चैनल पर पहली पढ़ाए हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीज़ेगा, मिलेंगे नए वीडियो में नए designs के साथ, thanks for watching